नमस्कार, आदाब दोस्तों, TBJ Media में आपका स्वागत है। देश भर में भीषण गर्मी पड़ रही है और बढ़ती गर्मी की वजह से Delhi में पानी की किल्लत भी शुरू हो गई है और लोगों में पानी को लेकर त्राही त्राही मची हुई है। दिल्ली में जल संकट को लेकर चल रही एक सियासी खींचतान भी शुरू हो गई है। आज हम आपको बताएंगे कि आखिर दिल्ली में पानी की समस्या की असली वजह क्या है। साथ ही ये भी बताएंगे कि दिल्ली में पानी के संकट से निपटने के लिए क्या-क्या समाधान है। Delhi जो भारत की राजधानी है, यहाँ पर पानी की समस्या बहुत गंभीर हो गई है। गर्मियों के मौसम में ये समस्या और भी बढ़ जाती है। लोगों को पीने के पानी के लिए लंबी लंबी कतारों में खड़ा होना पड़ता है। कई बार तो पानी के टैंकर भी समय पर नहीं पहुंचते, जिससे लोगों को बहुत दिक्कत होती है। दिल्ली में जल संकट की वजह से स्थिति बेहद गंभीर हो गई है। एक तरफ आम जनता बूंद बूंद पानी के लिए तरस रही है, तो दूसरी तरफ इस मुद्दे पर राजनीति हो रही है। राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे को इस स्थिति के लिए जिम्मेदार ठहरा रही हैं। कोई मटका फोड़कर प्रदर्शन कर रहा है तो कोई भूख हड़ताल कर रहा है। इन सब के बीच सबसे ज्यादा परेशानी झेल रही है Delhi की आम जनता, जो इस भीषण गर्मी में घंटों टैंकर का इंतजार कर रही है। लेकिन यमुना नदी का पानी अब काफी प्रदूषित हो चुका है, जिससे पीने लायक नहीं रहा। दिल्ली में हर साल गर्मी के मौसम में वाटर लेवल काफी गिर जाता है, जिससे पानी की समस्या और भी गंभीर हो जाती है। दिल्ली में पानी की समस्या का एक और बड़ा कारण है यहाँ की बढ़ती आबादी। जनसंख्या बढ़ने के साथ-साथ पानी की मांग भी बढ़ती जा रही है, लेकिन सप्लाई उतनी नहीं बढ़ पा रही है। इसके अलावा पानी की बर्बादी भी एक बड़ी समस्या है। कई जगहों पर लोग पानी का दुरुपयोग करते हैं, जिससे पानी की कमी हो जाती है। आपको बताते चले कि पानी की किल्लत को लेकर आम आदमी पार्टी के नेता और जल मंत्री Aatishi और अरविंद kejriwal की पत्नी सुनीता kejriwal ने भी जंगपुरा में अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल शुरू कर दी है, जिसे जल सत्याग्रह नाम दिया गया है। Aatishi की मांग है कि Haryana की बीजेपी सरकार Delhi को अतिरिक्त पानी मुहैया कराए। अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठी Aatishi Haryana की अतिरिक्त पानी मिलने तक सिर्फ पानी ही पिएंगी। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी कार्यकर्ताओं ने Delhi जल बोर्ड कार्यालय के बाहर जोरदार प्रदर्शन किया। उनको रोकने और तितर-बितर करने के लिए पुलिस ने पानी की बौछार की। सरकार ने पानी की समस्या को सुलझाने के लिए कई कदम उठाए हैं, जैसे कि पानी के नए स्रोतों की खोज, वाटर recycling plants का निर्माण और लोगों को पानी बचाने के लिए जागरूक करना। लेकिन ये सभी प्रयास तब तक सफल नहीं हो सकते जब तक हम सब मिलकर पानी बचाने की जिम्मेदारी नहीं ले लेते। Delhi की जल मंत्री Aatishi ने दावा करते हुए कहा कि एक मिलियन गैलन एमजीडी पानी से 28,500 लोगों को पानी मिलता है। यानी जब Haryana सरकार Delhi को 100 एमजीडी पानी नहीं देती है तो Delhi के 28 लाख से ज्यादा लोगों का पानी रुक जाता है।
आज मेरे अनिश्चितकालीन अनशन का चौथा दिन है। मैं अनशन पर क्यों बैठी हूँ?
मैं अनशन पर इसलिए बैठी हूँ क्योंकि Delhi में पानी की बहुत कमी है। Delhi के पास अपना पानी नहीं है। Delhi का सारा पानी पड़ोसी राज्यों से आता है। लेकिन पिछले तीन हफ्ते से Haryana ने Delhi वालों को पानी देना कम कर दिया है। Haryana सरकार पिछले तीन हफ्ते से Delhi को 100 एमजीडी पानी कम दे रही है। 100 एमजीडी पानी का मतलब हुआ 46 करोड़ लीटर पानी। ये 46 करोड़ लीटर पानी एक दिन में 28 लाख लोगों के काम आता है। आज 28 लाख Delhi वाले बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं।
यही कारण है कि Delhi के अलग-अलग हिस्सों में पानी के लिए त्राही त्राही मची हुई है। लोग घंटों तक पानी का इंतजार कर रहे हैं, बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। उन्होंने हिमाचल प्रदेश की सरकार से कहा कि यदि उनके पास अतिरिक्त पानी है तो वो Delhi को दे दें। हिमाचल प्रदेश की सरकार पानी देने के लिए तैयार भी हो गई, लेकिन हिमाचल प्रदेश का पानी भी Haryana से होकर आना है और Haryana सरकार ने उसके लिए भी मना कर दिया। इस भीषण गर्मी में हर किसी को पानी की जरूरत है। जब Delhi को पानी की अतिरिक्त जरूरत है तब पानी की कमी हो गई है। Delhi पानी के लिए पड़ोसी राज्यों पर निर्भर है। Delhi को रोजाना 1005 एमजीडी पानी मिलना चाहिए। इनमें से 613 एमजीडी पानी Haryana देता है, लेकिन पिछले दो हफ्ते से Haryana केवल 513 एमजीडी पानी ही दे रहा है। Delhi ने अतिरिक्त पानी लेने के लिए हर संभव कोशिश किया, लेकिन Haryana सरकार ने नहीं दिया। लेकिन राहत मिलने के बजाय पिछले दो दिनों से Haryana सरकार ने Delhi का 120 एमजीडी पानी रोक लिया है। हमें अपने रोजमर्रा के लिए जीवन में पानी की बचत करने की आदत डालनी चाहिए, जैसे कि नहाते समय कम पानी का उपयोग, कपड़े धोते समय वॉशिंग मशीन का पूरा उपयोग और लीक हो रहे नल को तुरंत ठीक कराना। अगर हम सब मिलकर थोड़ी-थोड़ी कोशिश करें तो इस समस्या को काफी हद तक कम किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी Delhi के पानी की समस्या की कहानी। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप भी पानी बचाने की जिम्मेदारी उठाएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।